Everyone so this is Ru तो हम लोग ने ये चैप्टर स्टार्ट कर दिया था chapter number twenty one matter हम लोगों ने इसका फ़र्स्ट पार्ट बना, मैंने इसका फ़र्स्ट पार्ट अपलोड कर दिया है। तो हम लोगों ने फ़र्स्ट पार्ट में वन पूरा पेज समझा दिया था और हाफ़ पेज समझा दिया था। तो हम लोग सेकंड पार्ट में चेंजेस ऑफ़ स्टेट से चालू करने वाले हैं। Changes of state means solid से लिक्विड सॉलिड से लिक्विड में जाना लिक्विड से सॉलिड में जाना लिक्विड से गैस में जाना गैस से लिक्विड में जाना। ये सबको एक प्रोसेस का नाम दिया है, उसे हम चेंजेस ऑफ़ स्टेट कहते हैं। इस इस टॉपिक में हम लोग जानेंगे कि क्या नाम दिया है। तो फिर इधर लिखा है matter can change matter can change from one physical state to another mean जो मैटर है, वो एक फ़िज़िकल स्टेट से दूसरे में जा सकता है। मैं आपको बताता हूँ, अभी मैंने जस्ट आपको बताया था कि जो गैस से लिक्विड में जा सकता है लिक्विड से गैस में जा सकता है। सॉलिड से लिक्विड में जा सकता है लिक्विड से सॉलिड में। इन सबको एक प्रोसेस का नाम दिया है, इसलिए हम लोग अभी इस टॉपिक में जानेंगे। इसको कहते हैं जो मैटर बदल सकता है एक स्टेट से दूसरे में और उसको नाम दिया गया है, वो हम लोग जानेंगे। The change of state from solid to liquid on heating is known as melting means solid को हमें लिक्विड में करना है मीन्स हमें बर्फ़ को पानी बनाना है तो सब तो सबको पता है कि हम लोग बर्फ़ को गर्म करेंगे, फिर वो पानी बन जाएगा, उस प्रोसेस को मेल्टिंग कहते हैं। The change of state from liquid to solid on cooling is known as solidification और फ्रीजिंग मीन्स अभी हमें पानी बन गया, अभी हमें फिर से उसको सॉलिड में कन्वर्ट करना है मीन्स हमें उसको फिर से बर्फ़ में कन्वर्ट करना है तो फिर हम वो पानी को पानी को अपने फ्रिज में रखेंगे फ्रिज से एकदम फुल टेम्परेचर पे करेंगे, क्या वो ज़्यादा जल्दी ठंडा हो, फिर बाद में वो जब जम जाएगा, जब वो बर्फ़ बन जाएगा, ठंडे में, ठंडी हो जब ठंडा होगा जब भी तो बर्फ़ बनेगा ना पानी। तो फिर उस प्रोसेस को सॉलिडिफिकेशन या फिर हम फ्रीजिंग भी कह सकते हैं। The change of state from liquid to gas on heating is known as vaporization means अभी हमें लिक्विड को गैस में चेंज करना है। मीन्स पानी को भाप में चेंज करना है तो कैसे करेंगे? Means like water vapour gas को हम लोग वाटर वेपर भी कह सकते हैं क्योंकि वो भी एक भाप टाइप भाप भी एक टाइप की गैस ही होती है। मीन्स अभी लिक्विड को लिक्विड को गैस में चेंज करना है तो फिर पानी लेंगे, एक एक पानी को, एक पानी लेंगे और फिर उसको गर्म करेंगे। फिर बाद में ऊपर से भाप आती है ना, जब गर्म करते हैं तो ऊपर से भाप आती है वाटर वेपर जो होता है, उसे हम वेपोराइजेशन कहते हैं। जो change of state from gas to liquid on cooling is known as condensation means अभी हमें गैस को लिक्विड में चेंज करना है। हम लोगों ने लिक्विड से गैस में तो चेंज कर दिया, अभी हमें गैस से लिक्विड में चेंज करना है। तो गैस से लिक्विड में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें उसको कूल करना पड़ेगा। जैसे उधर, जैसे हम लोगों ने लिक्विड से सॉलिड में क्या था, पानी को ठंडा किया था और बर्फ़ बन गई थी। वैसे अभी हम लोगों को जो गैस है, गैस गैस है, उसको हमें उसको हमें कूलिंग पे रखना है। मीन्स अभी हमें हमें उसको ठंडा करना है, फिर उस प्रोसेस को कंडेंसेशन होगा। फिर वो जो ठंडा करेंगे ना, फिर बाद में थोड़ी देर बाद वो लिक्विड में आ जाएगा। लिक्विड मीन्स वो पानी बन जाएगा बाद में।
अभी नेक्स्ट पेज पे ये पता नहीं मेथड वन ये सब कुछ दे दिया है। इसमें बताया कि इससे वो पानी के अंदर डिजॉल्व हो सकता है, मीन मतलब मिक्स हो सकता है। तो हम लोग सीधा इस पैराग्राफ से पढ़ेंगे। When a change can be undone freezing liquid water to ice and melting it back again, it is known as reversible change. Means जब जो चेंज है अनडन कर सकती है, मीन्स हम लोग उसको बार बार कर सकते हैं, उसे हम रिवर्सिबल चेंज करते हैं। अभी अनडन मतलब क्या होता है, मीन्स हम लोग उसको बार बार कर सकते हैं। जैसे इधर लिखा है freezing liquid water to ice and melting it back again, means अभी जो पानी लिया है हम उसको ठंडा करेंगे, मीन्स हमें उसको फ्रीज में रखेंगे, फ्रीज करेंगे, फ्री मतलब हम लोग उसको फ्रीजिंग करेंगे। इधर पढ़ा था सॉलिडिफिकेशन या फ्रीजिंग भी कह सकते हैं। तो फिर हम उस पानी को फ्रीज करेंगे तो फिर मीन्स बर्फ़ जमेंगी ना, उधर आइस जमेंगी, बर्फ़ जम जाएँगी। फिर बाद में हम उसको जब आइस को गर्म कर देंगे, मेल्टिंग कर, मेल्ट कर देंगे उस पानी को, मीन्स गर्म कर देंगे, तो बाद में वो फिर से पानी बन जाएगा। इस प्रोसेस को हम लोग बहुत बार कर सकते हैं, कितनी भी बार चाहे तो कर सकते हैं। इसलिए इस चेंज, ऐसे चेंज को हम लोग रिवर्सिबल चेंज कहते हैं। The change in which we can not get back the original piece are called are called inversible reversible change. Means changes means हमें जब हमें ओरिजिनल सब्सटेंस नहीं मिलता, मीन्स जो हमें पहला जिस जिसमें हमें पहला सब्सटेंस नहीं मिलता उसे हम इरिवर्सिबल मिलते हैं। अभी एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में आप पक्का पूरा समझ ही जाओगे। When we burn paper we cannot get back the paper from ash, so it is an irreversible change. अभी इरिवर्सिबल चेंज आपको पता है, एग्जाम उसके डेफिनेशन में इतना अच्छे से समझ में नहीं आया, अब आएगा कि मान लो हम लोग एक पेपर ले रहे हैं, पेपर को हम लोग जला देंगे, पेपर पे माचिस रख देंगे, मैच स्टिक डाल के जला देंगे, तो फिर उसमें ऐश बन जाती है ना, मतलब ऐश टाइप की बन जाती है, grey colour, grey black, grey type की कलर की ऐश बन जाती है उधर। तो फिर उस ऐश को बाद में हम लोग फिर से पेपर में कन्वर्ट थोड़ी ना कर सकते, उस ऐश को बाद में बदल पेपर में थोड़ी ना कर सकते। हमें बाद में अपना जो चीज़ हमारा पहला ओरिजिनल सब्सटेंस मीन जो पहला सब्सटेंस, अभी इसमें ओरिजिनल सब्सटेंस मीन्स पहला सब्सटेंस कौन सा था, पेपर। अभी हमें पेपर वापस अपना ओरिजिनल सब्सटेंस वापस से नहीं मिल रहा है, तो ऐश कन्वर्ट हो रही है ना, ऐश में पेपर में बदल थोड़ी ना सकते हैं ऐश, तो फिर ये इरिवर्सिबल चेंज होती है, इसे इरिवर्सिबल चेंज होती है। अब मैं जानता हूँ कि आप अभी समझ गए होंगे, मीन्स जो बाद में जो जो चीज़ हमें स्टार्टिंग में नहीं मिल सकती, इरिवर्सिबल चेंज उसे कहते हैं। हम्म, तो अभी बाद में अभी the changes where the chemical composition of the substance completely changes are known as chemical changes. Means जो मीन्स वो चेंज जहाँ पे केमिकल कंपोजिशन, अब मैं बताता हूँ chemical composition of the substance ये इधर क्या लिखा है।
मीन्स अभी फिजिकल चेंज में क्या था, ये उसका उल्टा टाइप है। मीन्स फिजिकल चेंज में जो था ना, उसमें ना कोई नया सब्सटेंस नहीं बन रहा था, कोई नई चीज़ नहीं बन रही थी। यहाँ पे देखो चेंज, यहाँ पे चेंजेस है, इस केमिकल चेंज में कोई नया सब्सटेंस बन रहा है इस केमिकल चेंज में। For example, the composition of ash is very different from paper, it is entirely a new substance. Means इधर आ-, आपको एग्जांपल्स में और फिर से दो एग्जांपल दूंगा, इधर एक लिखा लेकिन मैं आपको दो एग्जांपल दूंगा। जैसे इधर बताया था कि ऐश बहुत अलग है पेपर से, पेपर, पेपर पहले एक ओरिजिनल सब्सटेंस था, उसको जला दिया तो ऐश बन गई, लेकिन ऐश जो है वो बहुत अलग है, बहुत डिफरेंट है, बहुत अलग है पेपर से। तो फिर अभी मैंने आपको कहा था मैं आपको कोई दो एग्जाम्पल दूंगा, तो एक और एग्जाम्पल दूँ, थोड़ी ना बना सकते हैं, नहीं बना सकते हैं ना, दूध से दही बना सकते हैं लेकिन दही से दूध नहीं बना सकते। मीन्स हमें फिर से बाद में अपना कोई नया चीज़ बन जा रहा है ना, कोई नई चीज़ बन जा रहा है। और ये एक इरिवर्सिबल चेंज का भी एग्जाम्पल हो सकता है, क्योंकि बाद में हमें अपना ओरिजिनल सब्सटेंस नहीं मिल रहा है, मीन्स पहला सब्सटेंस नहीं मिल रहा है, तो ये केमिकल चेंज का भी एग्जाम्पल होगा और ये इरिवर्सिबल चेंज का भी एग्जाम्पल होगा। अभी आगे में क्या लिखा है, कंपोज केमिकल चेंज वो होता है जहाँ पे कोई एक नया सब्सटेंस बन जाए, एक नई चीज़ बन जाए, उसको हम केमिकल चेंज कहते हैं। Whereas during physical change only the physical state of matter changes, no new substance is forms. अभी इधर पता है कि फिजिकल चेंज में, केमिकल चेंज में तो कोई एक नया सब्सटेंस बन जाता है, नई चीज़ बन जाता है, लेकिन केमिकल चेंज में तो सिर्फ जो मैटर के जो स्टेट होता है वही सिर्फ चेंज होता है, वही सिर्फ बदलता है। मैटर के चेंज, मैटर के चेंज, मैटर के स्टेट्स क्या होते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस, यही सिर्फ चेंज होता है, लेकिन कोई नई चीज़ बनती नहीं है। लेकिन केमिकल चेंज में नई चीज़ बन जाती है, तो उसे हम केमिकल चेंज कहते हैं। तभी ये रहा हमारा लास्ट चैप्टर, ये रहा हमारे चैप्टर का लास्ट टॉपिक। इस चैप्टर, इस लास्ट टॉपिक है सॉल्युबल एंड इनसॉल्युबल सब्सटेंसेस। तो अभी इधर लिखा है कि prepare lemonade with lemon juice, sugar, salt and water, add some ice and share with your friends. Means आप एक्सप्लोर मीन्स मैं आपको फिर से बता देता हूँ, फाइंड आउट होता है एक्सप्लोर मीन्स। इधर लिखा है कि आप एक लेमनेड बनाएं। लेमनेड मतलब किसको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ, लेमनेड मतलब नींबू पानी होता है। मीन्स लेमनेड बनाने, लेमनेड बनाओ, लेमनेड बनाने के लिए क्या चाहिए, पहले तो एक लेमन का जूस चाहिए, नींबू का पानी चाहिए, नींबू का पानी, शुगर चाहिए, चीनी चाहिए, साल्ट चाहिए जो मतलब नमक, और पानी चाहिए। पानी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पानी के बिना बन ही नहीं सकता। और ऐड सम आइस, और उसमें आइस डालेंगे मीन्स उसमें बर्फ़ डालेंगे, क्या है एकदम अलग सा मज़ा है, क्या है उसमें ठंडा लगे। और आप उसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, मीन्स आप अपने दोस्तों के साथ उसे, आप अपने दोस्तों के साथ उसे पीना, अपने लेमनेड के साथ दो, अपने दोस्तों को शेयर करो उस लेमनेड को, नींबू पानी को आप अपने दोस्तों को भी दो।
When we prepare lemonade the salt completely dissolves in water. Means जब हम लोग लेमनेड बनाते हैं, मीन्स जब हम लोग नींबू पानी बनाते हैं, जो साल्ट है मीन्स जो नमक है वो पूरा पानी में मिक्स हो जाता है। Substance which dissolve completely in another substance are called soluble substances. Means substance means जो वो मीन्स वो सब्सटेंस मीन्स जो पानी में, सब्सटेंस मीन्स क्या होता है? पदार्थ। मीन्स सब्सटेंस मीन्स पदार्थ होता है। मीन्स वो पदार्थ, वो सब, वो चीज़ जो पानी में कम्प्लीटली मिक्स हो जा रहा है, जो पानी में एक चीज़ के साथ दूसरी चीज़, एक चीज़ के साथ दूसरी चीज़ में मिक्स हो जाता है, हम उसे सॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं। और जो मिक्स नहीं होता पानी के साथ, जो मिक्स नहीं होता उसे हम इनसॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं। सॉल्युबल सब्सटेंस किसे कहते हैं मैं आपको फिर से बताता हूँ, जो पानी के साथ दूसरे सब्सटेंस दूसरे चीज़ में मिक्स हो जाए। और इनसॉल्युबल सब्सटेंस मीन जो पानी के साथ मिक्स ना हो कोई भी चीज़ के साथ। साल्ट जैसे इधर अभी लिखा था जो सब्सटेंस या फिर इसको इनसॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं जो पानी के साथ ना मिक्स हो। Salt is soluble in water and sand is insoluble in water. Means salt जो है, नमक जो है वो पानी के साथ मिक्स हो जाता है। सॉल्युबल, सॉल्युबल मीन्स वो मिक्स हो जाता है ना साल्ट पानी के साथ, एकदम ऐसा लगता है कि ये तो बस पानी डाला है या कुछ डाला नहीं इसमें। And sand is insoluble in water, और जो सैंड है वो पानी में पिघल, वो इन, वो सॉल्युबल, इनसॉल्युबल है वाटर में, क्योंकि वो मिक्स नहीं होती ना। वो सैंड डालेंगे, सैंड डालेंगे या चौक डालेंगे, वो चौक, चौक भी डाल सकते हो, चौक डाले या सैंड डाले तो फिर वो एकदम नीचे अपनी जगह बना के बैठ जाती है, नीचे सैंड अपनी नीचे जगह बना के बैठ जाती है। Name two other substance which are insoluble in water. अभी इधर बोला कि कोई दो और सब्सटेंस के नाम बताओ जो पानी में इनसॉल्युबल है, मीन जो पानी में डिसॉल्व नहीं हो सकते। मैंने आपको भी जस्ट बताया था कि एक तो सैंड है और एक तो अभी चौक है, तो वो इनसॉल्युबल नहीं होते, वो इनसॉल्युबल होते ही नहीं है। तो वो substance which dissolve is called solute. Means वो चीज़ जो सॉल, वो चीज़ जो पानी में डिसॉल्व, वो चीज़ जो डिसॉल्व हो जाते हैं, जो मिक्स हो जाते हैं, उसे हम सॉल्यूट कहते हैं। The substance in which it dissolve is called solvent. जो चीज, जो चीज़ जिसमें वो डिसॉल्व होते हैं, मीन्स जैसे एक, जैसे एक चीज़ मान लीजिए, जैसे हम लोगों ने सॉल्ट मान लिया जो पानी में डिसॉल्व हो रहा है, तो पानी क्या हुआ, पानी सॉल्वेंट होगा क्योंकि वो उसके अंदर डिसॉल्व हो रहा है, और जो चीज़ के अंदर वो डिसॉल्व हो रहा है वो चीज़ सॉल्वेंट होगा। The mixture of solute and solvent is called solution. जब हम लोग सॉल्यूट और सॉल्वेंट को ऐड करते हैं क्या बनता है, सॉल्यूशन बनता है। मीन्स उन दोनों का मिक्सचर, मीन्स उन दोनों का ऐड एडिशन, सॉल्यूट और सॉल्वेंट का एडिशन सॉल्यूशन बनता है। When making lemonade, salt, sugar and lemon juice are solutes and water is the solvent. Mean जब हम लोग लेमनेड बनाते हैं, मीन जब हम लोग नींबू पानी बनाते हैं, जो साल्ट, जो नमक, जो शुगर है, मीन जो चीनी है और जो लेमन जूस है, मीन जो नींबू का जो पानी है, वो सॉल्यूट है।
जो डिजॉल्व हो जाते हैं, ये सब चीज़ें डिजॉल्व होती है ना, तो वो सभी चीज़, जो चीज़ डिजॉल्व होती है उन्हें सॉल्यूट कहते हैं। तो ये सभी सॉल्यूट्स हैं and water is the solvent. And मैंने आपको अभी बताया था सॉल्वेंट क्या होता है। जैसे, जैसे अभी हम लोगों ने मान लिया जो चीज़ के अंदर वो चीज़ डिजॉल्व हो रही है, मीन्स वो चीज़ मिक्स हो रही है, तो वो सॉल्यू सॉल्वेंट होगी। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल लेके मैंने फिर से बताया था, फिर से बताता हूँ कि जैसे हम लोग साल्ट ले लिया, शुगर ले ले, हम लोग उनको पानी के साथ मिक्स करें तो किसमें मिक्स हो रहे हैं, पानी में ना, तो पानी हो गई सॉल्वेंट। तो उसमें जो लेमनेड जब बनाते हैं उसमें जो सॉल्वेंट है वो पानी है। अभी इधर क्या लिखा है लास्ट लाइन में, lemonade is the solution form by the mixing of salt, sugar, lemon juice and water. Mean जो लेमन है, लेमनेड है, मीन जो नींबू पानी है वो सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन मीन्स सॉल्यूट और सॉल्वेंट को ऐड करके जो बनाया है, मीन्स उन दोनों का मिक्सचर है सॉल्यूशन। मीन्स जो लेमनेड है, लेमनेड बन गया ना, तो फिर वो सॉल्यूशन होगा। जो किससे बना है, मिक्सिंग ऑफ साल्ट, साल्ट से बना है, शुगर से बना है, साल्ट नमक से बना, साल्ट मीन्स नमक, शुगर मीन्स चीनी, लेमन जूस मीन्स नींबू का जो पानी था वो, और वाटर मीन्स पानी। तो इसी के साथ हम लोगों ने पार्ट टू के पार्ट टू भी फिनिश कर लिया है। और इधर सेल्फ चेक, इधर सेल्फ चेक भी दिए आपको, सेल्फ चेक भी दिए। इधर हम लोगों ने पार्ट टू भी फिनिश कर दिया है और ये चैप्टर पूरा फिनिश कर दिया है। चैप्टर नंबर 21 मैटर हम लोगों ने पूरा चैप्टर फिनिश कर दिया है। So in the next video हम लोग अपना in so in the next video we will start our new chapter, chapter number 22, rock, soil and rocks, minerals and soil. What's the name of the chapter? The name of the chapter for 22. After that next chapter we are starting now. That name, I think the name for the chapter is rocks, minerals and soil. This chapter we are starting in the next video. So bye bye. Thank you for, uh, thank you guys for seeing my video. If you get any doubt in this video, so please comment in the video, and I have done any mistake, so please comment in the comment section. And now go and comment in the comment section. Please like, share and subscribe my channel. I want your support guys. So bye, thank you, have a nice day.